हलो मेरे प्यारे बच्चों स्वागत है आपका हिंदी की कक्षा में और आज हम कराने जा रहे हैं एक और नई मात्रा आज हम एक नई मात्रा सीखेंगे अपने पहले जो सीखी थी वो एक ही मात्रा सीखी थी जिसका उचारण था ए और आज जो हम सीखने जा रहे हैं वो है चान है इसमें कितनी मात्राय लगती है बच्चों इसमें दो मात्राय लगती है तो चलिए बिना विलंब किये हम अपनी कक्षा प्रारम करते हैं स्वागत करते हैं आपका अपनी हिंदी स्वर्तरन बाइ ब्रेन रूट से हम सीखेंगे आई की मात्रा और आई की मात्रा जो होत गई की तैइ् ला में दो मात्राँ हैं लग गई की तो बन गया ले इसको बोलेंगे जैसे पार रःस दो yeter मात्रह के मतर है पे पैर ना में फिर से यारम दा और देन नैनन पां में ई की मतरा पैसा ता में की मातर एकि मत्तर तै के रहाक सा में की मत्तर सेलेक कफेलर कंपर खपरेल और अब हम फिर से पर प्राक्टिस करते हैं अभ्यास करते आप में एकी मत्रा पेर बा में एकी मत्रा बेर गाह में की मत्रा ग्यर चा में में एकी मात्रा चैन, रा में एकी मात्रा रेन, ना में एकी मात्रा नैन, मा में एकी मात्रा मैया, भा में एकी मात्रा गया, ना में एकी मात्रा नया, गा में एकी मात्रा गया, का में एकी मात्रा कैसा, मा में एकी मात्रा मैदा, डकेत लठेत हैरान शा में ऐ की मतरा शेतान ला में ऐ की मतरा तलया गा में ऐ की मतरा गवया दैनिक, सैनिक, तैराक, बैसाख, कसैला, विशैला, बैल गाड़ी, पैराशूट, नैनी ताल, कैद खाना फैजाबाद, मत मैला, और बच्चों अब हम क्या करेंगे, अब हम इसका एक बार अभ्यास करेंगे, वाक्यों का और जैसा कि मैंने बताया जो लाल निशान है, किसके हैं ये, ए की मतरा के तो चलिए पढ़ते हैं, आज वैभव का जन्म दिन है, वह बैल गाड़ी से आया है, वह बहुत शैतान है, पापा जी ने बैजनात हलवाई बुलवाया, वह फैजाबाद का रहने वाला है, वैजनात के पकवान देखकर सब हैरान थे, शैल जाने वैभव के लिए कैमरा लिया, वैभव कैमरा पाकर बहुत खुश हुआ, तो इसमें आपने देखा, जो लाल रंग के निशान थे, वह किसकी पहचान थी, ए की मतरा के, इसलिए मैं उसको जोर से बोल रही थी, अब फ सुरिया के साथ मैकू मेला देखने गया, सुरिया तथा फैजल पिताजी से पैसा लेकर गए, मेला पास ही लगा था, मैकू बहुत शैतान था, फैजल ने एक मैना देखी, सुरिया ने पैसे से कैमरा खरीदा, ततया ने फैजल के पैर पर काट दिया, फैजल सेर के बाद पैदल घर आया, तो बच्चों हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा ए की मातरा के शब, ए की मातरा की पहचान है, दो मातराएं होती है, और इसको बोलते कैसे, इसका उचारण होता है, ए, मेला, कैला, चैला, ए की मा और अब हम क्या करेंगे उचित वर्ण पर हम ए की मात्रा लगाएंगे जैसे मना लिखा है तो मैंने लिख दिया ए की मात्रा लगा के मैना मदान में हमने ए की मात्रा लगा दी तो क्या बन गया मैदान बसाखी में मैंने ए की मात्रा लगा दी तो क्या बन गया बैसाखी पदल पदल में फिर से एकी मात्रा बन गया पैदल थला थला में फिर एकी मात्रा थैला हरान में फिर एकी मात्रा हैरान करम फिर एकी मात्रा कैरम बठक बठक में फिर एकी मात्रा बैठक डकत, डकत में ए की मातरा बन गया डकत, सर, सर में ए की मातरा बन गया सेर, तनात में ए की मातरा तैनात, मैं किसकी मातर लगा रही हूँ? मैं लगा रही हूँ, ए की मातरा लठत, लठत में ए की मातरा बन गया लठत, और अब हमें क्या करना है? अब हमें करना है चित्र पहचान कर उनके नाम लिखने है तो सबसे पहले क्या बना हुआ है यह यह बना हुआ है सैनिक और यह क्या बनी हुई है यह बनी हुई है गा में ए की मात्रा लगाई गया और ये क्या बना है था में मैंने ए की मातर लगाई तो बन गया थैला तो हमने चित्र पहचान कर उनके हमने नाम लिख रहे हैं और अब फिर से हम लिख रहे हैं ये क्या है ये तो बना हुआ है एक ड़केत ये क्या है ये बना हुआ है ता में ए की मातर ते राक ते राक ठीक है और अब क्या है सी लेंड़ तो हमने चित्रों को देखकर हमने उनके नाम लिखे और अब एक ही मातर जोड़कर हमें शब्द बन वाने हैं अब हमें आई की मातरा सबसे पहले हम किस की मातरा देखेंगे ब, एल, बैल, ख, ख, ख में किसकी मात्रा है, ए की, खे, रात, खे, रात, बा में फिर से ए की मात्रा, बै, ज, नाथ, बैज, नाथ, अब फिर से चा है, चा में फिर ए की मात्रा और ये ना, चैन, फिर त, ता में ए की मात्रा, तै, नाथ, क्या बन गया, तै, नाथ, अब ये क्या है सबसे पहले, का, का में ए की मात्रा, क्या बोलेंगे, कै, कै, द, अबने यहां से शब्द लिये, और यहां लिखती है कैद खाना कैद खाना तो हमने एक ही मात्रा की शब्दों को जोड़कर हमने शब्द बना लिए बैल खैरात बैजनाथ चैन तैनात कैद खाना और इसके साथ हमारी आज की मात्रा नहीं समाप्त होती है फिर से हमें एक नई मात्रा के साथ आते हैं तब तक के लिए आभार